तो गाइस यहीं पे खसी चढ़ता है और पूरा भीड़। Hello guys, welcome back to new vlog. कैसे हो दोस्तों, स्वागत है हमारे आज फिर से एक नए vlog में। तो गाइस आज हम जा रहे हैं कहाँ, बुरबकहा गांव। कहाँ? बुरबकहा गांव, जिसको बुरबकहा गांव के नाम से लोग जानते हैं, वहीं जा रहा हूँ। मजाक कर रहे हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं सच बोल रहा हूँ, वहीं मैं वहीं जा रहा हूँ bathanaha. और मैं हूँ अभी रास्ते पे, वहाँ होने वाला है एक छोटा सा फंक्शन और फंक्शन में ही थोड़ा भाग लेना है, वहाँ शामिल होना है, क्योंकि वहाँ जो है उस जगह पे पहुँचेंगे फिर आपको दिखाएंगे, ठीक है। कंफ्यूजन, वीडियो को पूरा देखिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ds ki duniya. तो गाइस अभी हम नगर पंचायत सुरसंड पहुंच चुके हैं और यहाँ से ही हमको निकलना है bathanaha. तो फ़िलहाल थोड़ा यहाँ घूम लेते हैं और यहाँ से निकलते हैं। ये ठीक सुरसंड का नगर पंचायत सुरसंड टावर चौक के नाम से ये जगह फेमस है। और यहाँ से डायरेक्ट आप nepal भी जा सकते हैं और इंडिया में कहीं जा सकते हैं, क्योंकि रोड क्षेत्र इतना मजबूत है कि आप मत पूछिए। तो चलिए, यही फ़िलहाल चौक है और ये एक रास्ता जाता है, एक रास्ता ये जाता है और ये सीधे मैं आ रहा हूँ यहाँ पीछे से। तो फिलहाल चलिए और आगे चलते हैं, पहुँचते हैं वहाँ। देखते अभी nepal में है बॉर्डर पे bathanaha, nepal का ये bathanaha है और ये bathanaha का रोड है और मैं हूँ bathanaha ही। और फिलहाल मैं यहाँ से nepal के रोड होते हुए आगे निकलते हैं, क्योंकि ऐसा रोड है ना कि क्या बताएं, पूरा गिट्टी है और गिट्टी से ही मैं उस पर रोड चला रहा हूँ, मतलब बाइक चला रहा हूँ। तो चलिए और भी दिखाते हैं। यहाँ मेला हुआ लगा हुआ है, जैसे परोल स्थान में मेला लगता है ना, उसी टाइप से यहाँ मेला लगा हुआ है और बहुत सारे लोग उस मेला में पहुँचे हुए हैं। तो चलिए देर न करते हुए मेला को एंजॉय करते हैं। इस हमें तो यहाँ रात हो चुका है पहुँचने में, और रात में मैं क्या दिखाऊँ, चारों तरफ अंधेरा अंधेरा है। यहाँ स्कूल है, स्कूल में सब अपना अपना रूम में बना के खा रहे हैं और मैं रात हो गया यहाँ पहुँचते पहुँचते। तो चलिए क्या फिर देखते हैं, खाएंगे यहाँ का प्रसाद उठाएंगे bushahar baba का। और फिर यहाँ तो बहुत सारा मेला लगा हुआ है, बहुत मेला लगा हुआ है। रात में ये सभी जगह जो है लोग सभी बैठे हुए हैं, लेकिन अंधेरा है बस, और कुछ नहीं, अंधेरा है। ये bathanaha है, मैं अभी bathanaha में हूँ। तो गाइस रात में जो इतना भीड़ देख रहे हैं, गाड़ी सब आ रहा है जा रहा है, लोग सब आ रहे हैं जा रहे हैं। दिन तो मैं दिन में यहाँ नहीं पहुँच पाया क्योंकि लेट हो गया है, और फिलहाल इतना लेट हो गया है कि मत पूछिए। अभी लोग सब यहाँ बहुत ही आ ही रहे हैं जा ही रहे हैं। अभी मेरा तो समझिए हम जहाँ आए हुए हैं जिस इनवाइट में, वहाँ कुछ बना नहीं है, बनेगा फिर खाएंगे।
तो गाइस ये bathanaha चौक है और फिलहाल वहाँ तो अंधेरा था, यहाँ लेकिन वेपर लाइट लगा हुआ है, इसके वजह से रोशनी है। और और क्या बताए, बहुत भीड़ है, बहुत भीड़ है, रात में भी बहुत भीड़ है। चलिए फिर देखते हैं, घूमते हैं, क्योंकि दिन में तो पहुंच नहीं पाए, रात को पहुंचे हैं। टाइम का पाबंदी, ब्लॉग फिर भी नहीं बंदी। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। देख रहे हैं रात को भी आदमी कम नहीं पड़ रहा है, बहुत सारा भीड़ है, इतना भीड़ है। अभी रात हो चुका है, दिन में तो इतना भीड़ था मैं पहुंच ही नहीं पाया, कैसे दिखाऊं। तो रात को मैं पहुंचा हूं और रात को मैं दिखा रहा हूं। ये देखिए ट्रैफिक वाले नेपाली पुलिस, और रात को भी पूरा भीड़ है। तो गाइस ये भी कोई बहुत बड़ा धर्मस्थल है जहां लोग खसी चढ़ाने आते हैं। चलिए आगे दिखाते हैं। इतना भीड़ है कि मत पूछिए, यहाँ आने के लिए कैसे कैसे मशक्क़त करना, क्योंकि इधर से अगर जाइएगा तो यहाँ चरतर स्थान है, छोटा जो है हाँ पका गाँव बता, और देखते हैं भैया वहाँ अगर जाएंगे जरूर। यहाँ ढाट लगा हुआ है, अंदर खसी चढ़ता है, आप देख सकते हैं पूरा यहाँ से भीड़ पड़ा हुआ है, कोई जाने की अंदर व्यवस्था नहीं है और bushahar baba का स्थान वही है। तो ठीक है, फिलहाल यहाँ से देखते हैं पूरा भीड़ लगा हुआ है, इतना भीड़ है कि मत पूछिए गाइस, इतना भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़ है, इतना भीड़ है कि परोल स्थान से भी मुझे लगता है यहाँ बहुत ज़्यादा भीड़ है। तो चलिए दर्शन तो हो गया और आप भी कर लिए इस जगह शुभ स्थल का दर्शन। फिलहाल चलते हैं फिर आगे और बनाते हैं, नखसी चढ़ेगा, फिर खाएंगे पिएंगे और वहाँ से निकल पड़ेंगे। तो ठीक है गाइस, बने रहे हमारे साथ। बारह बज चुका है रात को, अभी तक बना नहीं है, बहुत भीड़ है और सभी लोग लगे हुए हैं इसमें, और भीड़ इतना है कि मत पूछिए। रात को अंधेरा है, यहाँ जनरेटर वगैरह चला के देखिए ये चूल्ही पे अपना काम हो रहा है और चारों साइड देख सकते हैं अंधेरे में ही लोग अपना अपना लाइट वगैरह जला कर यहाँ प्रसाद को बना रहे हैं, यहाँ से खाएंगे फिर चले जाएंगे। रात को अभी बारह बजा हुआ है, मेरा घड़ी में भी थोड़ा लाइट कम है। आप देख सकते हैं चारों साइड देखिए बहुत से लोग हैं, इतना जनसंख्या है कि मैं कितना दिखाऊं अपने ब्लॉग के माध्यम से। और टाइम अभी समथिंग घड़ी में भी टाइम नहीं पता चल रहा है, रोशनी में जाएंगे फिर। देखिए यहाँ प्रसाद को झरका रहे हैं भैया, अभी हम लोग का अभी प्रसाद बना नहीं है, प्रसाद यहाँ से उठाएंगे। लगता है मेरा मोबाइल बंद हो जाएगा क्योंकि चार परसेंट है। <laughs> क्या कहें गाइस, चार परसेंट पे मेरा मोबाइल अटका हुआ है। और फ़िलहाल यहाँ बहुत टाइम है, बहुत टाइम है, इतना टाइम है कि मत पूछिए। अब देखिए जनरेटर वगैरह चलाकर टाइम हो चुका है बारह बजने में पाँच मिनट कम है। और फ़िलहाल यही है टोटली व्यवस्था इसमें है और जनरेटर का व्यवस्था है यहाँ किए हुए हैं फ़िलहाल। चलिए देखते हैं कितने बजे तक यहाँ से फ्री होते हैं।
गाइस कल रात को तो बहुत रात हो गया, तीन बजे मैं रिटर्न आया, तीन बजे रात को मैं घर आया बथनाहा से डायरेक्ट मैं घर आया। रास्ते पे तो कुछ नहीं मिला, क्या करूँ, मोबाइल मेरा स्विच ऑफ हो गया था और इतना बारिश हो रहा था कि मैं क्या बताऊँ, मेरा माथा तो अभी भारी हो रहा है। तो अभी टाइम हो रहा है दस बजकर पच्चीस मिनट। तो चलिए कल का ब्लॉग को आज समाप्त करना था, तो मैं अभी हूँ अपने दुकान पे और यही मेरा शॉप है, मैं यहीं मिलूँगा। तो चलिए नेक्स्ट ब्लॉग में आपको दिखाएंगे। आज का ब्लॉग को यहीं ख़त्म करते हैं, फिर मिलते हैं अगले ब्लॉग में। धन्यवाद, सब्सक्राइब जरूर करें।